नमस्कार दोस्तों सच्छी एकालादाब गुड मॉर्निंग दोस्तों आज हम इस वीडियो में जी हाँ मैं जगदिश हिबारे इस वकद उटी के में रोड पर खड़ा हूँ और मैं यहाँ से पूरी वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ यह है हमारा लॉज जिसमें मैंने ठैरा था और काफी अच्छा लॉज लेकिन काफी महेंगा क्योंकि वो सीजनेबल रहने की वज़े से काफी महेंगा है लॉज यहाँ पर सभी जगे लॉजिंग बोर्डिंग महेंगी होती है सीजन मे और यह है अंदर का रूम बेड्रूम जो उसकी कीमत देड़ हजार रुपर एक दिन के लिए और मैं अब इस वकत में रोड पर उटी के में रोड पर अपनी गाड़ी का इंतजार कर रहा हूँ और थोड़ी दिर के लिए आखर मैं सोचा चलो नाश्टा कर लेते हैं यार मैं मेरी मैडम बस में बैठके निकल चुके हैं जी हां ये राज़गंदी सर्कल इस सेंटर आफ दे सर्कल इस सिटी की जान है उटी की शान है और यहां से हम आगे बढ़ते वे पहले जाएंगे अब हम चलेंगे आगे बोटिंग जी हां उटी में बोटिंग करने का काफी मज़ा है इसका अंदाजी निरा रहा है पर क्या करें इतफाक की बात है उस दिन बारिश काफी थी चिटा आ रहा था और हमको देर भी हो चुका था इसलिए हमने बोटिंग की जगा गए ज़रूर बट बोटिंग नहीं किया इसलिए मैं दूर से ही आपको बोटिंग की दिश्ट दिखाना हूँ यह देखिए यहां कर नैचुरल पानी इसमें बोटिंग होती है फिर इसके बाद हम आगे बढ़ते वे आगे निकल चुके हैं क्योंकि हमने यहां पर बस की थी जो साड़े तीन सो रोपे लेती है साड़े नौ वज़े निकलती है तो शाम में साड़े साथ बज़े लाके छोड़ती है ट्रैवलर्स बर्स और यह है उटी का सीन काफे दीमी दीमी बारिश बहत्रीन उटी थंड़ा थंड़ा मौसम दोस्तों अगर आपको मेरा कारिकरम अच्छा लगे प्लीज सस्क्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेर कीजिए पमेंट कीजिए धन्यवाद